अगर आपके हेल्दी और टेस्टी कम तेल वाली रेसिपी ढूंढ रहे हैं तो आज की ये वीडियो है आप सभी के लिए। ये झटपट बन जाता है, दो चम्मच तेल में बनता है। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो गाइज़ आज हम बनाएँगे ये पालक का टेस्टी नाश्ता। वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा, जिससे कि आप भी इसे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। Guys welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे से होंगे और अपना खूब सारा ख्याल रख रहे होंगे। तो चलिए झटपट से आज की ये जो रेसिपी हम बनाना शुरू करते हैं। एक मैंने यहाँ पर बाउल रख लिया है, दो मैंने मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं जिनको छील कर धोकर मैंने पानी में रख दिया था, जिससे कि ये लाल नहीं होगा। नए आलू हैं तो मैंने पहले ही इन्हें अच्छे से धो लिया है क्योंकि इनमें मिट्टी काफ़ी आती है। और कद्दूकस लेंगे और जो मीडियम साइज़ के इसमें होल होते हैं उस साइड से हमें आलू को किस कर ले लेना है। ऐसे तो आलू आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं या फिर इस रेसिपी को बिना आलू के भी बना सकते हैं। तो बस मैं यहाँ पर दो आलू इस तरह से ही किस करके ले लूँगी। कद्दूकस आपको साफ़ करना है और आलू को दो से तीन बार अच्छे पानी से धो लेना है, यानी आलूओं का स्टार्च निकाल देना है। ये देखिए इस तरह से ये आलू हमारे आलू के लच्छे बनकर रेडी हो जाएँगे। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ पालक। ये एक बड़ा बाउल मैंने लिया है पालक का ढेर सारा। आज हम ये पालक इस सब रेसिपी में इस्तेमाल करेंगे। कभी-कभी बच्चे पालक खाने के लिए नखरे करते हैं तो आप ये नाश्ता दीजिए, आराम से वो खुश होकर खा लेंगे। अब मैं यहाँ पर आधा से भी कम यानी चम्मच से गिनेंगे तो तीन चम्मच के लगभग बेसन है, ये डाल दूँगी। एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है, लाल सा ये टमाटर है। ये एक मीडियम साइज़ की प्याज जिसको मैंने बारीक काट के रखा था। इसमें ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं लगेगी आज के हमारे ये नाश्ते में, और सभी को खूब पसंद आएगा। और एक ही चम्मच मैंने इसमें दही डाल दिया है। एक बड़ा चम्मच लीजिए, मेरी ये दो छोटी चम्मच है तो, तो मैं दो चम्मच ही इसमें दही का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये जो दही है बिल्कुल भी खट्टा नहीं है और घर का जमा हुआ है। आप इसकी जगह नींबू का जूस भी ले सकते हैं। बारीक कटा हुआ हरा धनिया, हरी मिर्ची, दो हरी मिर्ची मैं डाल रही हूँ बच्चों के लिए। अगर आप नाश्ता बना रहे हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। एक चम्मच मैंने यहाँ पर लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट, आप अपने हिसाब से या टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। और नमक डाल दिया है एक चम्मच। और बस अब हमें इसे हाथ से मिला लेना है। अगर आपके पास ये जो मिक्सिंग बाउल है बड़ा वाला आपने लिया है तो चम्मच से भी मिला सकते हैं, पर हाथ से मिलाइएगा क्योंकि जो पालक और आलू में जो मॉइस्चर होगा ना, हमें इसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए, आप वीडियो को देखिए, बिल्कुल भी मैंने इसमें पानी ऐड नहीं किया है और पूरा पालक हमारा इस तरह का पेस्ट जैसा बनकर रेडी हो गया है।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप बारीक वाली सूजी। सूजी आप मोटी भी ले सकते हैं, बारीक वाली भी ले सकते हैं। मेरे पास ये रखी है, जो आपके पास अवेलेबल हो आप बस वही ले सकते हैं। और फिर से मैंने इसे मिलाना शुरू कर दिया है। गाइज़ मैं जो भी वीडियो आप सभी के लिए शेयर करती हूँ, बिल्कुल कोई भी वहाँ पर मैं स्किप नहीं करती, फास्ट नहीं करती हूँ, जैसे ही बनाती हूँ वैसे ही आप सभी के साथ शेयर कर देती हूँ। और ये देखिए सूजी यहाँ पर मिलने के बाद ये गाढ़ा सा जो हमारा डो है लगकर रेडी हुआ है। अब मैंने इसमें आधा कप पानी ऐड कर दिया है। अब मैं इसे चम्मच से मिला रही हूँ, क्योंकि जो हमने बैटर था, हमने अच्छे से पत्ता जो हमारे पालक के थे उनको हाथों से मसल कर इस तरह का डो तैयार कर लिया है। जैसे ही ये हो जाएगा आप इसमें पानी डाल दीजिएगा। जैसे मैं क्वांटिटी रख रही हूँ तो आप बिल्कुल इसी तरह रखिए, जिससे कि आपका भी नाश्ता परफेक्ट बनकर रेडी होगा। थोड़ा सा और पानी इसमें डाल दिया है, लगभग दो से तीन चम्मच ही ऐड किया है। आप हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। चम्मच से मैं इसे इस तरह से मिला दूँगी। ये देखिए, इसमें बिल्कुल ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पंद्रह मिनट के लगभग इसमें लगता है। अगर आप चाहें तो चावल पीस करके भी इसमें डाल सकते हैं। रात को आप चावल भिगो दीजिए पीस कर, सूजी की जगह आप वो भी ले सकते हैं। और ढककर इसे पंद्रह मिनट ऐसे ही रेस्ट दीजिएगा। और बस ये देखिए पंद्रह मिनट हो गई हैं, बैटर ने भी अच्छा खासा रेस्ट कर लिया है। अभी न्यू ईयर पे मैंने हैदराबाद की स्पेशल धुस्का रेसिपी और बरूले की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर की थी। आपने वो अभी तक देखी है कि नहीं? अगर आपने नहीं देखी है तो चैनल पर अपलोड है, आप जाकर देख सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर ली है ये, मैंने फ्राई पैन में तेल गरम कर दिया था, तड़का पैन में जीरा डाला है तेल के गरम होने के बाद, और राई डाल देंगे। आप चाहें तो उड़द के कुछ दाने भी इसमें डाल सकते हैं, चाहे तो थोड़ी सी हींग भी डाल दीजिए। मैं ऐसा इसमें कुछ भी नहीं डाल रही हूँ, सिर्फ मैंने जीरा और यहाँ पर राई से ही इस तड़के को लगा दिया है। इस तड़के के बिना भी आप ये नाश्ता बना सकते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसमें और भी मसाला ऐड कर सकते हैं, या आपको अगर लग रहा है कोई चटपटा सा बनाना है तो इसमें और मसाला ऐड कर दीजिए, रेड चिली पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला। और ये मैंने यहाँ पर लिया है एक छोटा चम्मच इनो का। इनो की जगह आप बेकिंग पाउडर भी ले सकते हैं। इनो को एक्टिव करने के लिए एक चम्मच मैंने इसमें पानी डाल दिया है और बस हल्के हाथ से हमें इसे मिला लेना है चम्मच से। बिल्कुल एक ही साइड से आप इसे घुमाइएगा और ये जब ये मिलेगा ना तो एकदम फ्लफी सा हमारा बैटर बनकर रेडी होगा। और ये देखिए फूल भी जाएगा, ये देखिए कलर भी थोड़ा सा ये चेंज हो जाएगा, बिल्कुल झाग झाग से आने पर आना आ जाएंगे। तो बस आप इसे इसी तरह से चला लीजिए। अब गैस पर रखी है मैंने फ्राई पैन और इसको ग्रीस कर दिया है तेल से, ज़्यादा नहीं, ऐसे ही ब्रश से मैंने इसे ग्रीस किया है क्योंकि ज़्यादा तेल हम आज के नाश्ते में इस्तेमाल नहीं करेंगे।
न्यू ईयर की सेलिब्रेशन ख़त्म हो गई है तो बस अब बैक टू नॉर्मल हम हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। और ये देखिए फ्राई पैन में मैंने दो चमचे भरकर ये बैटर डाल दिया है। अब चम्मच से हम इसे शेप दे देंगे। आप डोसे तवे पर भी इसे बना सकते हैं। और चमचे, चम्मच से मैं इसे शेप कर दे रही हूँ गोल का। मेरे पास ये बड़ा वाला फ्राई पैन है, आपके पास अगर छोटा है तो आप उसमें भी इसे बना सकते हैं। बहुत ही आसानी से बन जाएगा। इसी तरह से चम्मच से, स्पैचुला से आपको इसे सेट कर देना है। ये देखिए बिल्कुल गोल मैं इस तरह से इसे बनाकर तैयार कर रही हूँ। गैस का फ्लेम आपको अभी यहाँ पर मीडियम पर ही कर लेना है। और ये देखिए बस इसी तरह से ही मैं ब्रश से दो चार बूंद और इसमें तेल की डाल दूँगी, जिससे कि जो हमारा, जो हमने नाश्ता बनाया है वो अच्छे से क्रिस्पी बनेगा नीचे से। ढककर इसे 10 मिनट हमें ऐसे ही रहने देना है। और ये देखिए वाओ, आज के हमारे जो नाश्ते में क्या कलर आया है। 10 मिनट बाद आप इसे पलट दीजिए। देखा आपने कितना आसान है इसे पलटना और इसे बनाना। फिर दूसरी साइड से भी हम इसे थोड़ा सा दो चार बूंद तेल डाल देंगे और इसे भी अच्छे से पाँच से दस मिनट इसे अच्छे से सेक लेंगे क्रिस्पी होने तक। अंदर तक ये सिकना चाहिए। तब तक आप मुझे बताइए कि आज की ये जो रेसिपी है आप कौन सी सिटी से देख रहे हैं। ये देखिए ढककर इसे दस मिनट पकाएँगे। इसका आप कलर देखिए कितना सुंदर ये लग रहा है। जितना ये देखने में सुंदर है उससे कई गुना ये खाने में टेस्टी लगेगा। और आपने देखा वीडियो में हमने कम ही सामान से ही आज का ये नाश्ता बनाकर तैयार किया है। ये देखिए पैन को ये अपने आप ही छोड़ देगा। मेज़रमेंट आप बराबर रखिएगा जिससे कि आपका भी ये नाश्ता परफेक्ट बनेगा। और ये देखिए बिल्कुल भी टूट फूट नहीं रहा है, इसका शेप भी ख़राब नहीं हो रहा है। और मैं इसे अच्छे से दबाते हुए क्रिस्पी होने तक सेक लूँगी। ये मैंने आपको दबा कर दिखाया। और ये लीजिए एक मेरा जो नाश्ते का पीस है वो सिक कर रेडी हो गया है। इसको हम बोल रहे हैं पालक का चीला। बहुत ही टेस्टी लगता है। दूसरा भी मैं इसी तरह से ही सेक करके रेडी कर लूँगी। गैस पर फिर से आप इसी तरह से थोड़ा सा तेल डालिए, तिल डाल दीजिए थोड़े से, अगर नहीं है तो इसके भी कर सकते हैं, बिना इसके भी ये नाश्ता काफ़ी टेस्टी बनेगा। और इसे भी चम्मच से जैसे हमने पहले वाला किया था वैसे तरह से ही पूरा कर देंगे और दो से तीन यहाँ पर बूंद डाल देंगे तेल की। चलिए इसको भी सेक लेते हैं। और ये लीजिए हमारे जो चीले हैं पालक के, टेस्टी हेल्दी, दो बूंद में सिकने वाले, बस वही बनकर रेडी हो गया है। मैं इसे काट लूँगी। आप ऐसे ही सर्व कर सकते हैं, टिफ़िन में दे सकते हैं, पर मैं इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर देती हूँ। ये देखिए आपको दिखा देती हूँ। तो चलिए अब सर्व इसे कर देते हैं। मैं इसे सर्व कर रही हूँ चटनी से, ग्रीन वाली चटपटी और खट्टी सी चटनी के साथ। आप इसे सॉस से भी इंजॉय कर सकते हैं, अचार से भी खा सकते हैं, मसाला दही के साथ भी इसे इंजॉय कर सकते हैं। और ये देखिए मैं इसे सेट कर देती हूँ। तो अगर आज की ये मेरी हेल्दी और टेस्टी झटपट वाली रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने रिलेटिव्स और फ्रेंड्स के साथ, जिससे कि वो भी ये रेसिपी घर पर बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पर मेरे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, नीचे बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि मैं जो भी वीडियो डालूँगी वो आप सभी को देखने को मिलेगी। तो फिर मैं मिलूँगी आप सभी से एक नई और यूनिक और टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।